गुरुकुल में आज विद्यार्थियों का सैलाब उमड़ा हुआ था क्योंकि परिक्षा का परिणाम घोसित होने वाला था कई छात्र परसन्य थे तो कई मुल अटकाई भी खड़े थे उनकी परसन्यता और उदासी अकारण नहीं थी जो छात्र उत्रिण होते उन्हें अगली कक्षा में प्रवेस मिलना तै था परन्तु अनुत्रिण होने वाले छात्रों को ना केबल गुरुकुल ही छोड़कर जाना पड़ता बल्कि आचारियों की खरी खोटी भी सुननी पड़ती क्यों रे मूर्ख तु फिर अनुत्रिण हो गया तुझे मैंने समय रहते ही समझाया था ना कि अधी इस बार उत्रिण ना हुआ तो गुरुकुल से बाहर निकाल दिया जाएगा एक आचारि एक किसोर विद्यार्थि को डांट रहे थे और वह बेचारा चुपचाप सुन रहा था डरते डरते उसने गुरुकुल के प्रधान आचारि से निवेधन किया आचारि देव मैंने अपनी तरब से तो पूरुन प्रयास किया था परन्तु निर्बल इसमर्ण सक्ती के कारण मैं जो कुछ भी याद करता हूँ उससे थोड़ी देर बाद ही भूल जाता हूँ क्रपया मुझे एक औसर और देने की क्रपा करें यदि तुझे कुछ इसमर्ण ही नहीं रहता तो फिर तु कैसे उत्रिण हो पाएगा और तेरे बिद्ध्य अध्यन करने का भी क्या लाब होगा यदि देवता भी तुझे पर क्रपा करें न तो भी तुझ जैसे जड़ बुद्धी को उत्रिण नहीं करा सकते आचारे ने अपने इंतिब्र सब्दों के साथ वरद राज की खुब बुराई की और उस पर चिलाते हुए उसे गुरुकुल से बाहर निकल जाने के लिए कहा कक्षा के सभी छात उस पर हसनी लगे वह बेचारा भी अपना मून रटकाए बोजिल कदमों से वहां से निकल गया अनेको प्रश्न उसके मन में उतल पुथल मचाय हुए थे कैसे वह अपने घर लोटेगा माता पिता को जाकर क्या उत्तर देगा जब लोगों को पता चलेगा कि उसे गुरुकुल से निकाल दिया गया है तब वह कैसे उनका सामना कर पाएगा वरत राज कहरदे बैठा जा रहा था आखिर उसने अपनी और से तो भरसक प्रहतनी किया था रात रात भर बैठ कर बढ़ाई की थी लेकिन यदि फिर भी उत्रिण ना हो सका तो वह क्या कर सकता था सवालों के भमर में फसा वह अब अपने काउं के पास ही आ पहुँचा था पर क्योंकि धूप बहुत तेज हो चली थी इसलिए उसने थोड़ा बिस्राम करने का निश्चे किया गर्मी की इस तप्ती दोपहर में सूरच की तेज रोसनी सब को जला रही थी पर यहां भूंक भी उसे बहाल किये हुए थी इसलिए पास के कुई की जगत पर बैठकर ही उसने सत्तु खाने का निश्चे किया जिसे वह गुरुकुल से लेकर चला था कुएं पर कई लोग खड़े थे प्यास के मारे सब बिहाल थे इसलिए बार-बार डेंगची कुएं में डालते और सीतल जर निकाल कर पीते रसी के बार-बार रगडने से कुएं के किनारे लगा पत्थर भी घिसने लग गया था लोग जितना पानी निकालते पत्थर उतना ही घिसता जाता वरद राज चुपचा बैठा यह सब देख रहा था अचाना कि उसके मन में एक बिचार आया वह सोचने लगा यदी केवल जूट की बनी एक रसी से कठोर पत्थर घिस सकता है तो यदी मैं परिस्रम करूँ तो क्या सफल नहीं हो सकता आखिर दिमाग पत्थर से ज़्यादा कठोर तो है नहीं वरद राज के मन में आसा की जोती जगमगा उठी वह उठ खड़ा हुआ और तुरंत ही उसने निश्चे किया कि वह वापस गुरुकुल लोट जाएगा और फिर से अध्यान आरंभ करेगा वह घर के समीब आ गया था पर घर ना जाकर वापस गुरुकुल लोट आया उसके साथ ही उसे देखकर आश्चरे चकी थे उसकी बात सुनकर आचारे ने पहले तो उसे बहुत जटका और उसकी बहुत बुराई की पर फिर उसके बहुत अन्धने बिने और प्राथना करने पर द्रभित होकर उसे गुरुकुल में दोवारा प्रवेस दे दिया इस बार वरद राज ने अध्यन में राद दिन एक कर दिया और जब परिक्षा का परिणाम आया तो संपूर्ण गुरू कुल इस्तब्ध था बरदराज ना केवल उत्रिन हुआ था बलकि उसने संपूर्ण विद्याले में प्रथाम इस्थान प्राप्त किया था एक समय जड़ मूर्ख समझे जाने वाला यह बालक आगे चल कर संस्क्रत का बहुत बड़ा बिद्वान बना उसने कई अदूती ग्रांथों की रचना की चात्र उसका सिस्सिबंधना गौरप की बात समझते थे पर यह सब किसी जादू से संभो नहीं हुआ था यह आश्रे जनक प्रणाम उपजा था संकल्प की अमोग सक्ती से कठोर परिस्त्रम और प्रवलिक्षा सक्ती के बल पर ही यह संभो कार्य संभो हुआ था काम्याव लोग गलत नहीं कहते निश्य ही संकल्प सफलता का प्रथम सूत्र है सच्चा संकल्प एक ऐसा अचूक अस्त्र है जो कभी खाली नहीं जाता यदि हम किसी भी कारे को करने का संकल्प कर लें तो ऐसा कौन सा अवरोध है जो उसके मार्ग में चट्टान बनकर खड़ा हो जाए निसंदेह कुछ भी नहीं करोणों युवाओं के प्रिणा स्रोध स्वामी विवेकरन जी ने एक बार कहा था मुझे पूर्ण विश्वास है कि ब्रमांड में कोई भी सक्ती किसी भी व्यक्ति को उस चीज को हासिल करने से नहीं रोक सक्ती जिसका वह वास्तों में हकदार है यदि मन अपनी पूर्ण छमता में जागरत है तो हर चीज पाई जा सकती है पहाडों को भी खाग में मिलाया जा सकता है संकल्प दूसरी किसी भी चीज से ज़्यादा सक्ति साली है प्रवल अक्षा सक्ति के सामने हर चीज को जुगना ही पड़ता है क्योंकि यह सीधे भगमान से आती है एक सुध और सक्ति साली संकल्प सर्वसक्ति मान है